Now characteristics of particles of matter. अब हमें ये तो पता चल ही गया कि मैटर किसका बना होता है, पार्टिकल्स का बना होता है, है ना। तो अब हम ये पता कर लेते हैं कि इन पार्टिकल्स का कि क्यों क्या कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। चलो देखते हैं। तो अब हम बात कर रहे हैं हमारे चैप्टर के एक और नए टॉपिक के ऊपर। नया टॉपिक क्या है? Characteristics of particles of matter. The particles of matter have the following three characteristics. Matter के जो पार्टिकल्स हैं उनके पास ये तीन फॉलोइंग कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। कौन कौन सी? Particles of matter have spaces between them. हमारे जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं ना, उनके बीच में क्या होती हैं? स्पेसेस होती हैं, जगह होती हैं। Particles of matter attract each other, यानी कि मैटर के जो पार्टिकल्स हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं? अट्रैक्ट करते हैं। और लास्ट प्रॉपर्टी क्या है, कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी, कि particles of matter are continuously moving, रुकते नहीं है एक जगह पे। मैटर के पार्टिकल्स कंटिन्यूसली क्या करते रहेंगे? मूव करते रहेंगे, करते रहेंगे, यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ, उनका जो मोशन है वो पूरा टाइम चलता ही रहता है। अब इन तीनों ही प्रॉपर्टीज़ को या कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज़ को मैटर के पार्टिकल्स की, इनको हम प्रॉपर एग्जाम्पल के साथ स्टडी करने की कोशिश करते हैं। अब देखो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं फर्स्ट प्रॉपर्टी की कि particles of matter have spaces between them. एक ncert में जैसा कि मैंने आपको ये वाली एक्टिविटी समझाई थी ना, ये वाली, कि हम क्या कर रहे हैं, ये पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि मैटर किस चीज़ का बना है। तो हमने बोला कि मैटर किसका बना है, पार्टिकल्स का बना है। कैसे पता चला? तो हमारी ncert में ये वाली एक्टिविटी दी गई है, ठीक है। इसमें हमने पानी में नमक घोला था। अब अगर आपके पास नमक नहीं है या आपको अगर नमकीन पानी अच्छा नहीं लगता है तो आप स्वीट वाटर भी ले सकते हो। कैसे? पानी में आप शक्कर भी घोल सकते हो। तो यहाँ पे अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम फिर से एक बीकर लेते हैं, उसमें करीबन हम 100 ml पानी डालते हैं। पानी डालने के बाद हमने यहाँ पे क्या किया है, एक आ, मतलब पानी किस लेवल तक आ रहा है बीकर में, उस लेवल को हमने मार्क कर दिया है, है ना। जैसे कि यहाँ पे हमने देखो कुछ इस तरीके से मार्क कर दिया है। ये मार्क हमको क्या बता रहा है कि बीकर में पानी का लेवल कहाँ तक है, तो यहाँ तक है, मार्क के लेवल तक है, इतना ठीक है। फिर इसके बाद में हमने क्या करा, हमने 50 ग्राम शक्कर ली है, 50 ग्राम हमने शक्कर ली और पूरी की पूरी जो शक्कर है वो हमने कहाँ डाल दी है, अपने 100 ml पानी में डाल दी है। डालने के बाद क्या करेंगे, उसको स्टर करेंगे चम्मच के साथ, या अगर आपके पास एक ग्लास रॉड है जो कि आपको केमिस्ट्री लैब में ही मिलेगी, ठीक है ना, तो अगर आप घर पे ही एक्टिविटी परफॉर्म कर रहे हो तो इसके लिए आप चम्मच यूज़ कर सकते हो। चम्मच से आपने क्या करा है, अच्छी तरीके से शक्कर को आ, मिक्स करने की कोशिश करी है पानी के साथ में। जब आप ये मिक्स कर रहे होंगे, जब आप स्टरिंग कर रहे होंगे, उस समय होगा क्या कि जो शक्कर है वो पूरी की पूरी पानी में जाके क्या हो जाएगी, डिसॉल्व हो जाएगी। कुछ देर बाद आपको ये रियलाइज होगा कि भाई पानी में तो शक्कर दिख ही नहीं रही है। इनिशियली जब हमने शक्कर डाली थी तो देखो पानी में आपको शक्कर दिखाई दे रही थी, लेकिन पूरी की पूरी जब आप शक्कर को घोल दोगे तो पानी में अब आपको शक्कर दिखाई नहीं देगी। क्यों नहीं देगी? क्योंकि शक्कर के पास क्या है, बेसिकली जो शक्कर है, जो शुगर है, वो जाकर के पानी में डिजोल्व हो गई है। अब ये डिजोल्व होने का मतलब क्या है? मतलब ये है कि जो शुगर है जो शुगर है आपकी वो किसकी बनी हुई है, पार्टिकल्स की बनी हुई है। भाई हर एक चीज, हर एक मैटर किसका बना है, पार्टिकल्स का ही बना है। अब वो चाहे नमक हो, शक्कर हो, पानी हो, चाहे वो कुछ भी हो, ये पेन हो, कुछ भी हो, वो सब किसका बना है, पार्टिकल्स का ही बना है। पार्टिकल्स मैटर भी हो सकते हैं, सॉरी पार्टिकल्स एटम्स भी हो सकते हैं या मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे आपके पास जो शुगर है उसमें क्या है, पार्टिकल्स हैं। और इसके अलावा जो आपके पास पानी है उस पानी में क्या है भाई, उस पानी में आप बोल सकते हो कि पानी में भी पार्टिकल्स है। देखो यूजुअली होता है क्या है कि जब हम चीज़ों को मिक्स करते हैं तो कहीं ना कहीं मिक्सिंग में आप बोल सकते हो कि जो अमाउंट है वो बढ़ जाता है, या आप बोल सकते हो कि जो टोटल अमाउंट है, जो टोटल वॉल्यूम है वो बढ़ जाती है। कैसे, अगर आपके पास एक सपोज हंड्रेड ग्राम्स आपके पास रेत है, ठीक है, और उस हंड्रेड ग्राम्स रेत में आपने क्या करा है, हंड्रेड ग्राम्स आपने आ, पानी डाल दिया है, सॉरी चलो ठीक है वो भी छोड़ो, हमारे पास एक ग्लास है, उस ग्लास में हमने क्या करा है, हंड्रेड एम एल पानी डाला है, ये रहा अपना पानी। इसके बाद में हमने इसमें हंड्रेड ग्राम्स क्या कर दिया है, ऑयल भी डाल दिया है। सॉइल वाला एग्जाम्पल भूल जाओ, अभी मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पे क्या ऑयल वाला और वाटर वाला एग्जाम्पल कि आपके पास एक ग्लास है, उसमें आपने 100 ml पानी लिया है और 100 ml ही आपने क्या लिया है, तेल लिया है। तो टोटल वॉल्यूम कितनी होने वाली है इस पूरे you know solution की, जो भी है ये मिक्सचर है, बेसिकली मिक्सचर है ये, ठीक है ना। तो इस टोटल इस मिक्सचर की जो टोटल वॉल्यूम है वो कितनी होने वाली है, टू टू हंड्रेड एम एल होने वाली है। क्यों होने वाली है, क्योंकि 100 ग्राम आपने पानी लिया था और 100 ग्राम आपने तेल भी डाल दिया। तो डेफिनेटली जो भी आपके पास मिक्सचर आएगा उस मिक्सचर में आप बोल सकते हो कि जो लेवल है वो आपको बढ़ा मिलेगा। भाई आपने क्या करा था, 100 ml पानी डाल करके यहाँ पे आपने बीकर पे एक मार्क लगा दिया था कि इस मार्क के लेवल तक क्या है, इस बीकर में पानी भरा हुआ है। अब हम क्या करेंगे, जैसे ही इसमें हम तेल डालेंगे तो तेल डालने के बाद आपको रियलाइज होगा कि अब जो आपका पूरा मिक्सचर है ना वो आप बोल सकते हो कि इस लेवल के ऊपर जा चुका है। तो यूजुअली हम बोलते हैं कि ऐसे ही चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं कि जब हम दो चीज़ों को मिक्स करते हैं तो कहीं ना कहीं उनकी जो वॉल्यूम है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। लेकिन इस केस में जब आपने सौ ग्राम सॉरी जब आपने 100 ml पानी में 50 ग्राम शक्कर को घोला था तो क्या यहाँ पे पानी का लेवल आपको बढ़ा हुआ मिला? ये मेरा सवाल नहीं है, ये सवाल आपकी ncert की इसी वाली एक्टिविटी में दिया गया है कि ये एक्टिविटी परफॉर्म करो, इसके बाद में कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, उन क्वेश्चंस के आंसर्स को आप निकालो। तो जब आप 100 ml पानी में 50 ग्राम शक्कर को घोलोगे तो क्या पानी का जो लेवल है वो आपको ऊपर उठा हुआ मिलेगा? आपको पानी का लेवल इनिशियली आपने जो है ना इस मार्कर की वजह से क्या करा था, मार्क करके रखा था कि इस मार्कर के, इस मार्क के लेवल तक ही क्या है, पानी का लेवल है। अब जब इसमें आपने 50 ग्राम डाल दिया है शक्कर को, तो क्या शक्कर को ऐड करने के बाद में क्या पानी का लेवल बढ़ा? नहीं बढ़ा। जो मार्क आपने लगाया था उसी मार्क के लेवल तक क्या है, अभी भी पानी का लेवल है।
तो भाई अगर हमने यहाँ पे 50 ग्राम शक्कर डाली है तो फिर वो 50 ग्राम शक्कर गई कहाँ, उड़ गई क्या, छूमंतर हो गई क्या? एक काम करते हैं, पी के देखते हैं इसको। जब हमने पिया इसको तो पीने पर हमें समझ में आया कि अरे पानी तो मीठा है। इसका मतलब क्या कि जो शक्कर हमने डाली है वो आसमान में कहीं हवा में उड़ी नहीं है, वो कहाँ है, पानी में ही है, जिसके कारण पानी का जो टेस्ट है वो क्या हो चुका है, स्वीट हो चुका है। तो सवाल ये है कि अगर इसमें पानी, इसमें, इस पानी में शक्कर गई है तो फिर वो शक्कर के जाने पर, ऐड होने पर वॉल्यूम बढ़ी क्यों नहीं है, पानी का लेवल बढ़ा क्यों नहीं है? इसलिए नहीं बढ़ा है क्योंकि पानी के पार्टिकल्स हैं उसके पास, शुगर के भी पास क्या है, उसके पार्टिकल्स हैं। अब पानी के पार्टिकल्स के बीच में क्या है, स्पेसेस हैं। बना के बताऊं क्या? चलो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि पानी के पार्टिकल्स के बीच में, पानी के पार्टिकल्स के बीच में क्या है भाई, जगह है, कुछ इस तरीके से। ये जो मैं ब्लू कलर के बना रही हूँ ये क्या है, पानी के पार्टिकल्स हैं, बहुत सारे पार्टिकल्स हैं। और अब जो मैं बना रही हूँ रेड कलर के, वो क्या है, नमक, सॉरी शक्कर ही है ना, हमने शक्कर के पार्टिकल्स हैं। तो हुआ क्या, जब हमने शक्कर को डिसॉल्व करने की कोशिश करी तो शक्कर के जो पार्टिकल्स हैं ना, वो पानी के पार्टिकल्स के बीच में जो जगह प्रेजेंट है उस जगह में जाकर के बैठ जाते हैं। भैया आप खुद ही सोचो, एक लंबी सी बेंच है और उस बेंच में एक एंड पर एक इंसान बैठा है और दूसरे एंड पर दूसरा इंसान बैठा है, और आपको भी क्या करना है, उसी बेंच पे जाकर के बैठना है। तो आप क्या करोगे, उन दोनों के बीच की जो जगह होगी उसमें जाकर के बैठ जाओगे ना। ऐसा थोड़ी होगा कि आप अलग से अपने लिए एक जो है ना बेंच बनवाओगे कि भाई यहाँ पे तो जगह नहीं है। अरे है ना जगह, जब जगह होती है तो उस जगह को हम ऑक्यूपाई करेंगे, उसको हम घेरेंगे। तो यहाँ पे भी एग्जैक्टली ऐसे ही हुआ है कि पानी के पार्टिकल्स के बीच में क्या थी, जगह थी, और उन्हीं जगह का फायदा उठाया किसने, शक्कर के पार्टिकल्स ने। और शक्कर के पार्टिकल्स क्या करेंगे, पानी के पार्टिकल्स के बीच में जो जगह है उन जगहों में जाकर के बैठ जाएंगे। नमक जो शक्कर है हमारी, शक्कर के पार्टिकल्स के बीच में भी क्या है, जगह है। तो नमक या शक्कर के पार्टिकल्स में भी जगह है, पानी के पार्टिकल्स में भी क्या है, जगह है। जब हम पानी में आ, नमक को घोलेंगे तो नमक के पार्टिकल्स क्या करेंगे, पानी के पार्टिकल्स के बीच में जाकर के बैठ जाएंगे, उनकी स्पेसेस को ऑक्यूपाई कर लेंगे। सिमिलरली जब हम पानी में शक्कर को घोलेंगे तो शक्कर के जो पार्टिकल्स होंगे वो पानी का, पानी के जो पार्टिकल्स हैं उनके बीच में जाकर के बैठ जाएंगे, उनकी जगह को वो घेर लेंगे। भाई जगह है तो उसको यूज करो, उसको ऑक्यूपाई करो। आई बात समझ में? इसीलिए जो लेवल है ना पानी का वो बढ़ा नहीं। क्यों नहीं बढ़ा? क्योंकि भाई पानी के अंदर जगह है और उसी जगह में जाकर के बैठ गई है कौन, शक्कर के पार्टिकल्स। तो फिर लेवल बढ़ेगा ही क्यों? ठीक है, इतना समझ में आया होगा ना। आगे बढ़ जाते हैं। तो अब हम बात करते हैं किसकी, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इस चैप्टर में हमको मैटर का जो फिजिकल क्लासिफिकेशन है वो देखना है। तो फिजिकल क्लासिफिकेशन के अंतर्गत मैटर को क्लासिफाई किया गया है as solids, liquids and gases. तो हम बात करेंगे किसकी, सॉलिड्स की, लिक्विड्स की और गैसेस की। आप ये भी बोल सकते हो कि जो मैटर है ना वो बेसिकली तीन फिजिकल स्टेट्स में मिलता है, सॉलिड, लिक्विड और गैशियस स्टेट में। ठीक है, तो आप बोल सकते हो कि सॉलिड स्टेट में जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में ऐसा नहीं है कि स्पेसेस होते नहीं है, होते हैं लेकिन बहुत ही कम होते हैं। अगर हम बात करेंगे अपने लिक्विड्स की तो लिक्विड्स में भी उनके पास पार्टिकल्स होते हैं और पार्टिकल्स के बीच में बाकायदा क्या होती हैं, स्पेसेस भी होती हैं। लेकिन ये स्पेसेस कैसी होती हैं, सॉलिड के पार्टिकल्स के बीच में जो जगह है ना उस जगह से ज़्यादा होती है। और अगर हम बात करेंगे किसी गैस की तो गैस में भी हम बोलते हैं कि क्या होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं। गैस में भी क्या होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं। और इन पार्टिकल्स के बीच में ना भरपूर जगह होती है। सॉलिड में पार्टिकल्स के बीच में जगह है लेकिन बहुत ही कम है। लिक्विड में पार्टिकल्स के बीच में जगह है, सफिशिएंट जगह है। और अगर हम बात करेंगे गैस की तो गैस के पार्टिकल्स के बीच में तो बहुत ज़्यादा ही जगह है। किसके कंपैरिजन में, तो सॉलिड और लिक्विड के कंपैरिजन में गैस के पार्टिकल्स के बीच में आप बोल सकते हो कि बढ़िया तरीके से क्या होते हैं, स्पेसेस होती हैं, जगह होती है। देखो ना यहाँ पे एक पार्टिकल ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, फोर्थ ये है, फिफ्थ ये है। तो कहने को तो इस गिवन वॉल्यूम में, इस गिवन वॉल्यूम में गैस है, लेकिन गैस के कितने कम पार्टिकल्स हैं, एक दो तीन चार पाँच। पाँच क्यों है? क्योंकि इन पार्टिकल्स के बीच में जगह बहुत कैसी है, ज़्यादा ज़्यादा है। एक यहाँ तो दूसरा यहाँ, तीसरा वहाँ और फोर्थ यहाँ। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, इस गिवन वॉल्यूम में जो आपने सॉलिड रखा है इसके बहुत सारे पार्टिकल्स आ चुके हैं। तो सॉलिड में पार्टिकल्स के बीच में जो जगह है वो सबसे कम होती है, उससे ज़्यादा कहाँ होती है, लिक्विड में होती है। और सबसे ज़्यादा जगह कहाँ होती है, किसके पार्टिकल्स के बीच में होती है, तो आप बोलोगे गैसेस में। अब एक चीज़ मैं आपको और समझाती हूँ कि हमने, या चलो थोड़ी और देर में समझते हैं, चलो और आगे आ जाते हैं। हाँ, तो एयर के बारे में तो मैंने आपको बताया था कि एयर क्या है, इट इज़ अ मैटर. हमारी जो गैस है वो भी क्या होती है, चाहे कोई सी भी गैस हो, कार्बन डाइऑक्साइड हो, नाइट्रोजन हो, नाइट्रोजन हो, हीलियम हो, नियॉन हो, चाहे वो कोई भी गैस हो, वो गैस भी क्या है, एक मैटर ही है। क्यों भाई, मैटर किसका बना हुआ है, पार्टिकल्स का बना हुआ है। हमारी जो गैसेज होती है, फॉर एग्जांपल हमारे पास हाइड्रोजन की गैस है, तो उस हाइड्रोजन की गैस को बनाने वाले हैं कौन, पार्टिकल्स हैं। कौन से पार्टिकल्स हैं, तो हाइड्रोजन गैस के मॉलिक्यूल्स हैं। या अगर हम बात करेंगे कार्बन डाइऑक्साइड की, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस को बनाने वाले हैं कौन, पार्टिकल्स। कौन से पार्टिकल्स, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस के मॉलिक्यूल्स। तो गैसेस चाहे कोई सी भी हो, सभी क्या है, मैटर की ही कैटेगरी में आती हैं। तो एयर एक मैटर है, गैसेस मैटर है, तो ऑब्वियस सी बात है गैसेस को बनाने, गैसेस से बनने वाली जो एयर है वो क्या हो जाएगी, अपने आप मैटर ही हो जाएगी ना। एयर मैटर क्यों है, उसका मैं आपको ऑलरेडी दो एक्टिविटीज से, दो हमने जो एक्टिविटीज देखी है उससे मैं आपको प्रूव कर चुकी हूँ कि एयर डेफिनेटली क्या है, एक मैटर है। और गैसेस भी, चाहे वो कोई सी भी गैस हो, गैस भी क्या है, एक मैटर ही होती है। आई बात समझ में? चलो आगे बढ़ जाते हैं। नाउ सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी क्या है हमारे मैटर के पार्टिकल्स की, कि particles of matter attract each other. Matter के जो पार्टिकल्स होते हैं वो क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं।
Particles of matter attract each other, that is particles of matter have a force of attraction. यहाँ पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आना चाहिए, force of attraction acting between them. अब वो चाहे मैटर किसी भी स्टेट में क्यों ना हो, सॉलिड हो, लिक्विड हो या गैस हो, जो भी पार्टिकल्स होते हैं मैटर के, उन सभी पार्टिकल्स के बीच में क्या लगता है, एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है, एक अट्रैक्टिंग फोर्स लगता है। This force of attract, this force keeps the particles of matter together, और इस फोर्स के कारण ही क्या होता है, पार्टिकल्स एक साथ रह पाते हैं। The strength of this force of attraction however differs from one kind of matter to other. अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारे पास जो मैटर है, फिजिकल क्लासिफिकेशन के हिसाब से मैटर को हम तीन कैटेगरीज में क्लासीफाई करते हैं, सॉलिड्स, लिक्विड्स एंड गैसेस। अब मैटर चाहे वो सॉलिड हो, चाहे वो लिक्विड हो, फिर वो चाहे गैस हो, सभी मैटर के पार्टिकल्स के बीच में क्या लगता है, एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता ही है। लेकिन इस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का जो you know strength है, जो स्ट्रेंथ है वो आप बोल सकते हो कि आ, कैसा रहेगा, कम ही अलग अलग हो सकता है। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको बताया था, शायद अब आपको समझ में आए कि क्यों सॉलिड के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेसेस हैं वो कम हैं और गैस के पार्टिकल्स के बीच में जो जगह है वो ज़्यादा क्यों है। वो इसलिए क्योंकि सॉलिड के पार्टिकल्स के बीच में जो फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन लगते हैं वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग लगते हैं। वही एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल को खींचेगा, दूसरा तीसरे को खींचेगा, तीसरा चौथे को खींचेगा, चौथा वाला फिफ्थ पार्टिकल को खींचेगा, फिफ्थ वाला सिक्स्थ पार्टिकल को खींचेगा। तो इससे होगा क्या कि सभी के सभी पार्टिकल्स एक दूसरे के बिल्कुल पास पास आ जाएंगे, और पास पास आने से होगा क्या कि उनके बीच में जो गैप है वो ऑलरेडी कैसी हो जाएगी, कम हो जाएगी। जब हम बात करते हैं लिक्विड के पार्टिकल्स के बारे में, तो लिक्विड के जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में ऐसा नहीं है कि फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन लगते नहीं हैं, लगते हैं, लेकिन इधर पे सॉलिड के पार्टिकल्स के बीच में लगने वाले जो अट्रैक्टिव फोर्स है उससे कम लगता है। तो लिक्विड के पार्टिकल्स के बीच में भी अट्रैक्टिव फोर्स लगता है, लेकिन सॉलिड के कंपैरिजन में यहाँ पे लिक्विड्स में जो लगने वाला फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है पार्टिकल्स में वो कैसा होता है, थोड़ा सा कम होता है, उसकी स्ट्रेंथ थोड़ी कम होती है, जिसके कारण पार्टिकल्स के बीच में जगह थोड़ी सी गैप्स जो है थोड़े से बढ़ जाते हैं। और अगर हम बात करेंगे गैस के पार्टिकल्स की, तो गैस के पार्टिकल्स के बीच में जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है ना, वो तो सबसे कमज़ोर होते हैं। इतने कमज़ोर होते हैं कि पार्टिकल्स के बीच में जो जगह है ना वो खूब होती है, उनके बीच में बहुत सारे you know gaps होते हैं, एक पार्टिकल यहाँ, दूसरा यहाँ, तीसरा यहाँ, फोर्थ यहाँ। तो ये बहुत सारे जो गैप्स आ रहे हैं पार्टिकल्स के बीच में, वो क्यों आ रहे हैं? वो इसलिए आ रहे हैं क्योंकि इनके बीच में जो लगने वाला अट्रैक्टिव फोर्स है वो कैसा है, बहुत ही कमज़ोर है। यहाँ पे फोर्स बहुत ही स्ट्रांग है, तो क्योंकि फोर्स स्ट्रांग है जिसके कारण पार्टिकल्स में, पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेसेस है, जो गैप्स है, वो क्या हो जाएंगे, काफ़ी कम हो जाएंगे। आई बात समझ में? चलो अब क्या होगा, हैमरिंग, अच्छा फिर इसके बाद में यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, एक एक्टिविटी, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बताया कि अलग अलग हम बोल सकते हैं कि हमारे पास इतने तरह के मैटर होते हैं। जैसे कि यहाँ पे तो हमने तीन अलग अलग स्टेट्स में पार्टिकल्स के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उसको हमने देखा। यहाँ पे सबसे ज़्यादा है, यहाँ पे कम है थोड़ा, यहाँ पे सबसे कम है। अब यहाँ पे तो हमने तीन अलग अलग स्टेट देखी थी मैटर की। अब हम अलग अलग मैटर को देखते हैं और उनकी जो स्टेट है वो हम कॉमन रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक लोहे की बॉल है और हमारे पास एक चॉक पीस है। तो कहने को तो लोहे की बॉल भी क्या है, सॉलिड ही है, और चॉक पीस भी क्या है, एक सॉलिड ही है। और अभी भी मैंने आपको बताया था कि सॉलिड के पार्टिकल्स के बीच में लगने वाले जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है वो कैसे होते हैं, बहुत ही स्ट्रांग होते हैं, जिसके कारण सॉलिड के जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में गैप्स काफ़ी कम होते हैं। तो देखा जाए तो आयरन जो लोहे की जो बॉल है उसके पार्टिकल्स के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा वो कैसा होगा, स्ट्रॉन्ग ही होगा। और चॉक पीस के जो पार्टिकल्स होंगे उनके बीच में भी जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा वो कैसा होगा, स्ट्रॉन्ग ही होगा। लेकिन फिर भी हथौड़े को हथौड़े से मारने पर आयरन बॉल टूटेगी या चॉक पीस टूटेगी? तो आप बोलोगे कि मैम आयरन बॉल का तो पता नहीं है, लेकिन चॉक पीस तो हम बोलेंगे कि हथौड़े से मारने की भी ज़रूरत नहीं है, हाथ से ही टूट जाएगी। क्यों टूट जाएगी? कहने को तो वो सॉलिड है, तो पार्टिकल्स के बीच में जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है उनको स्ट्रांग होना चाहिए। स्ट्रांग तो है, लेकिन हम कंपेयर किसके साथ कर रहे हैं, लोहे की बॉल के साथ कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमने मैटर का जो स्टेट है वो हमने सेम रखा, लेकिन अलग अलग मैटर ले लिए। एक हमने बॉल ले ली लोहे की और दूसरी हमने चौक ले ली। तो आप बोल सकते हो कि hammering can break a chalk piece easily, but breaking of iron ball through hammering is difficult. क्यों? क्योंकि force of attraction between the particles of iron ball is stronger than the force of attraction between the particles of chalk piece. तो आयरन के बॉल के जो पार्टिकल्स होंगे उनके बीच में जो लगने वाले फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है वो इतने स्ट्रांग होंगे कि आप उनको कितना भी तोड़ने की कोशिश करो, पार्टिकल्स को, उनके बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है कितना भी उनको तोड़ने की कोशिश करो, वो अट्रैक्शन, वो अट्रैक्टिव फोर्स टूटने नहीं वाले हैं। और अगर पार्टिकल्स एक दूसरे से अलग नहीं होंगे, एकदम चिपक चिपक के रहेंगे, तो हमारी लोहे की बॉल टूटेगी कैसे, पीसेस में कैसे डिवाइड होगी? लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है, चॉक पीस के जो पार्टिकल्स हैं उनके बीच में जो अट्रैक्टिव फोर्सेस लग रहे हैं वो थोड़े से कमजोर हैं। तो जहां हमने हथौड़ा मारा, फोर्सेस टूटे, पार्टिकल्स अलग अलग हुए। भाई आपके हथौड़ा मारने पर पार्टिकल्स के बीच में जो लगने वाला फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ना वो टूट गया। टूटने के कारण पार्टिकल्स अलग अलग हो गए, जिसके कारण आपको चौक की यहाँ पे कई सारे पीसेस दिखाई देने लगे। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब हम बात करते हैं, अभी हमने सॉलिड की बात करी थी ना, अब हम बात करते हैं लिक्विड और गैसेस या एयर की।
अगर आपके पास एक टेबल है, है ना, और टेबल के ऊपर मैं आपसे बोलूँ कि टेबल के अप, टेबल के थ्रू अपना जो हाथ है ना उसको आर पार लेकर के जाओ, तो आप बोलोगे कि मैम ये कैसे पॉसिबल है, हम कोई कुंफू थोड़ी ना जानते हैं कि एक हमने अपने हाथ से वार किया और जो टेबल है वो दो टुकड़ों में टूट जाएगी। ऐसा नहीं होता है। हम टेबल के थ्रू अपने हाथ को आर पार लेकर के नहीं जा सकते हैं। क्यों नहीं जा सकते हैं? क्योंकि टेबल क्या है, एक सॉलिड है। सॉलिड के जो पार्टिकल्स हैं उनके बीच में जो लगने वाला फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है वो कैसा होता है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। तो पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेसेस है वो बहुत ही कम होती हैं। अब जब जगह ही कम होगी सॉलिड के पार्टिकल्स या टेबल के सॉलिड टेबल के पार्टिकल्स के बीच में, तो आप अपना हाथ घुसाने की कोशिश भी करोगे लेकिन नहीं घुसा पाओगे। लेकिन जब हम बात करते हैं किसकी, पानी की या किसी भी दूसरे लिक्विड की, तो वो क्या है भाई, लिक्विड है ना, लिक्विड के पार्टिकल्स के बीच में फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन लगते हैं लेकिन थोड़े से कमज़ोर होते हैं, जिसके कारण पार्टिकल्स के बीच में स्पेसेस होती हैं। तो जब भी हम स्विम वगैरह करते हैं ना, तो स्विमिंग के दौरान हम करते क्या है, पानी को अपने हाथों से काटने की कोशिश करते हैं। पानी कट जाता है। क्यों कट रहा है पानी? क्योंकि पानी के पार्टिकल्स के बीच में स्पेसेस है, उन स्पेसेस में आप अपना हाथ लेकर के आ जाते हो। लेकिन सॉलिड के पार्टिकल्स के बीच में इतनी स्पेसेस है ही नहीं कि आप सॉलिड के पार्टिकल्स के बीच में क्या करो, अपना हाथ लेकर के आ पाओ। सिमिलरली आप अपने हाथ को कुछ इस तरीके से हवा में वेव कर सकते हो। क्यों कर पा रहे हो? क्योंकि एयर में जो पार्टिकल्स हैं वो हैं तो उनके बीच में जो अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं वो भी लग रहे हैं, लेकिन वो इतने कमज़ोर हैं कि एयर के पार्टिकल्स बहुत दूर दूर हैं। दूर दूर होने के कारण उनके बीच में स्पेसेस बहुत ज़्यादा है और उन्हीं स्पेसेस में हम क्या करते हैं, अपने हाथ को ऐसे ऐसे वेव करा पाते हैं। तो we can cut through water and we can cut through air, लेकिन सॉलिड में नहीं पॉसिबल है। आई बात समझ में? चलो आगे बढ़ जाते हैं और अब हम बात करते हैं किसकी, एक और कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी की। किसकी है? तो मैटर के पार्टिकल्स की ही है। अब यहाँ पे क्या बोला गया है कि particles of matter are continuously moving. जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं ना वो कंटिन्यूसली मूव करते रहते हैं। अब आप बोलोगे कि मैम हमें कैसे पता चलेगा? एक बात बताओ, जब भी खाना बन रहा होता है, सपोज आपकी स्कूल से छुट्टी हुई है और आप वापस घर आए हो, ठीक है ना, घर के एंट्रेंस पे आप खड़े रहते हो और घर के अंदर किचन में आपकी मम्मा जो भी बना रही होती हैं उस खाने की खुशबू आप तक आ जाती है। आप कहाँ खड़े हो? अभी आप घर में आए नहीं हो, अभी तो आप घर के गेट पर ही खड़े हो, लेकिन घर के गेट पर खड़े रह कर के भी घर के अंदर किचन में क्या पक रहा है, क्या बनाया मम्मा ने, उसकी खुशबू आप तक आ जाती है। मेरा सवाल आपसे ये है कि आखिर ये खाने की खुशबू आप तक कैसे आई है? सिमिलरली जब भी घर में पूजा पाठ होती है तो मंदिर में हम अगरबत्ती जलाते हैं, अब अगर हम अपने घर के किसी बिल्कुल you know corner पे भी क्यों ना बैठे हुए हो या किसी दूसरे कमरे में क्यों ना बैठे हों, अगरबत्ती को जलाने पे जो खुशबू है वो खुशबू आप तक आ जाती है विद इन नो टाइम। कि यहाँ पे मम्मा ने क्या करा है, अगरबत्ती जलाई है पूजा करने के लिए, और आप बोल सकते हो कि एक से दो मिनट बाद उस अगरबत्ती की जो खुशबू है आप तक पहुँच जाती है। मेरा आपसे सवाल है कि ऐसा क्यों हुआ है, क्यों आप तक खाने की खुशबू पहुंच रही है, क्यों आप तक अगरबत्ती की जो खुशबू है वो पहुंच रही है? अब ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि किसी भी चीज़ की जो स्मेल है ना, वो स्मेल क्या होती है, वो स्मेल है मैटर। याद करो इस सेशन की स्टार्टिंग में हमने एक क्वेश्चन सॉल्व किया था और उस क्वेश्चन में हमारे पास कुछ ऑप्शंस थे, उन सभी ऑप्शंस में से हमको मैटर को चूज़ करना था। तो वहाँ पे हमने स्मेल ऑफ परफ्यूम को भी क्या चूज़ किया था, एक मैटर ही चूज़ किया था। तो खाने की जो खुशबू आप तक आ रही है, तो खाने की स्मेल भी क्या है, एक मैटर ही है। अगरबत्ती की जो खुशबू आप तक आ रही है, तो अगरबत्ती की जो स्मेल है वो भी क्या है, एक मैटर ही है। इससे फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो स्मेल अच्छी है या बुरी है, खुशबू है या बदबू है, किसी भी चीज़ की स्मेल क्या होती है, एक मैटर ही होती है। अब आप बोलोगे कि मैम अभी भी हमको ये चीज़ क्लियर नहीं हुई है, इस चीज़ को आप और अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करो। तो देखो होता क्या है, अगर मैं यहाँ पे एक अगरबत्ती का एग्जाम्पल लूँ, ठीक है, तो अगरबत्ती की जो स्मेल है वो स्मेल क्या है, एक मैटर है। वो मैटर क्यों है? क्योंकि आपको पता है कि इस अगरबत्ती की स्मेल में है क्या, अगरबत्ती की इस स्मेल में, इस स्मेल में अगरबत्ती के ही पार्टिकल्स हैं। अगरबत्ती की इस स्मेल में क्या है, अगरबत्ती के ही पार्टिकल्स हैं। कुछ किताबों में ऐसा लिखा रहता है कि किसी भी चीज़ की जो स्मेल है ना, वो उस चीज़ का गैशियस फॉर्म होती है। I repeat, किसी भी चीज़ की स्मेल उस चीज़ का गैशियस फॉर्म होती है। यानी कि यहाँ पे अगरबत्ती आ, की जो स्मेल है ना, वो स्मेल क्या है, अगरबत्ती का ही गैशियस फॉर्म है। अब हम सबको पता है कि गैसेस में क्या प्रेजेंट होते हैं, उनके रिस्पेक्टिव पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। तो अगर अगरबत्ती की स्मेल अगरबत्ती का ही एक गैशियस फॉर्म है, इसका मतलब क्या कि इस गैशियस फॉर्म में क्या होने वाले हैं, अगरबत्ती के पार्टिकल्स होने वाले हैं। और जहां पार्टिकल्स आए किसी चीज को बनाने के लिए, तो वो चीज क्या कहलाई जाती है भाई, वो कहलाई जाती है मैटर। तो अब आपको समझ में आया कि क्यों smell of anything is regarded as matter, कि क्यों हम किसी भी चीज़ की स्मेल को हम एक मैटर क्यों बोलते हैं, क्योंकि भाई किसी भी चीज़ की जो स्मेल है ना, वो उस चीज़ का ही गैशियस फॉर्म होती है, और गैशियस फॉर्म में क्या होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं उस चीज़ के। और जहां पार्टिकल्स आए किसी चीज़ को बनाने के लिए, तो वो चीज़ क्या बन जाएगी, एक मैटर बन जाएगी। सिमिलरली खाने की जो सुगंध आप तक आ रही है, खाने की जो स्मेल आ रही है आप तक, उस स्मेल में है क्या, उस स्मेल में खाने के ही पार्टिकल्स हैं। और ये खाने के पार्टिकल्स स्मेल के फॉर्म में जब आप तक पहुंचेंगे, आपकी नाक तक पहुंचेंगे, तो हमारी नाक क्या करने वाली है, उस स्मेल को सेंस करने वाली है। तो आप तक खाने की खुशबू आ जाएगी, आप तक अगरबत्ती की खुशबू आ जाएगी। अब आप बोलोगे कि मैम एक मिनट, ये समझ में आ गया कि खाने की जो या जो अगरबत्ती की जो स्मेल है उसमें अगरबत्ती के पार्टिकल्स होते हैं, लेकिन ये पार्टिकल्स आखिर हम तक पहुंच क्यों रहे हैं, कैसे पहुंच पा रहे हैं? तो देखो यहाँ पे हम क्या पढ़ रहे हैं कि पार्टिकल्स, ये क्या हुआ, particles of matter are continuously moving. अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगरबत्ती की जो स्मेल है उसमें अगरबत्ती के पार्टिकल्स है। क्या ये अगरबत्ती के पार्टिकल्स एक जगह पे खड़े रहते हैं रेस्ट पे? नहीं, ये धीरे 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 मूव करते रहते हैं। अब हुआ क्या, जैसे ही हमने अगरबत्ती जलाई, अगरबत्ती को जलाने से हुआ क्या, टेम्परेचर बढ़ गया, और जहां टेम्परेचर बढ़ा वैसे ही अगरबत्ती के जो पार्टिकल्स होंगे ना उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। क्या बोला मैंने कि वैसे ही अगरबत्ती के पार्टिकल्स जो हैं वो कंटिन्यूअसली मूव कर रहे थे, स्मेल में जो पार्टिकल्स होंगे वो कंटिन्यूअसली धीरे धीरे मूव कर रहे होंगे। लेकिन हुआ क्या, जैसे ही हमने अगरबत्ती को जलाया, टेम्परेचर बढ़ाया, टेम्परेचर बढ़ने से क्या होगा, पार्टिकल्स की जो काइनेटिक एनर्जी है वो बढ़ जाएगी, और जहां पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ी, अब जो पार्टिकल्स होंगे ना वो और तेजी के साथ क्या करने लगेंगे, यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ मूव करने लगेंगे। भाई ये पार्टिकल्स हैं अगरबत्ती के, ये कोई डिसिप्लिन्ड मैनर में आगे पीछे आगे पीछे थोड़ी ना जो है ना मूव करेंगे। जैसे हम असेंबली में नहीं जाते हैं तो लाइन में जाते हैं, फिर लाइन से ही वापस में आ, वापस आते हैं क्लास में, ऐसा यहाँ पे थोड़ी होने वाला है। जितने भी पार्टिकल्स होंगे अगरबत्ती के उसकी स्मेल में, वो सभी पार्टिकल्स वैसे भी धीरे धीरे यहाँ वहाँ मूव कर ही रहे होते हैं, रैंडमली मूव करते हैं। प्लस अगर हमने अगरबत्ती जला दी, टेम्परेचर बढ़ा दिया, पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई, तो बढ़ने के कारण जो पार्टिकल्स होंगे अब वो और तेज़ी के साथ यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ रैंडमली मूव करने लगेंगे। अब ज़रा मुझे ये बताओ कि ये जो अगरबत्ती की स्मेल है, उसके जो पार्टिकल्स हैं स्मेल में, ये स्मेल है कहाँ? ये स्मेल हमारे सराउंडिंग एयर में ही तो है। एयर तो खुद क्या है, एयर तो खुद एक मैटर है। क्यों? क्योंकि एयर के पास खुद के क्या होने वाले हैं, पार्टिकल्स होने वाले हैं। तो यहाँ पे अब क्या आ गए हैं, यहाँ पे अगरबत्ती के स्मेल के पार्टिकल्स तो हैं ही, लेकिन ये स्मेल है कहाँ, ये स्मेल है एयर के ही पार्टिकल्स के बीच में, यानी कि सराउंडिंग एयर में एयर के पार्टिकल्स भी हैं और अगरबत्ती के स्मेल के पार्टिकल्स भी हैं। अब होगा क्या, ऐसा थोड़ी कि सिर्फ अगरबत्ती के पार्टिकल्स ही जो ना मूव करते हैं, चाहे कोई भी मैटर ले लो, सभी मैटर के पार्टिकल्स क्या करते हैं, कंटिन्यूअसली मूव करते ही रहते हैं। तो एयर के जो ब्लू कलर के पार्टिकल्स आप आपको दिख रहे होंगे, ये एयर के पार्टिकल्स भी क्या करते रहते हैं, रैंडमली ऐसे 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 मूव करते रहेंगे। अब कभी अगर आपके साथ ऐसा हुआ हो कि आप नॉर्मली जा रहे हो और किसी ने अगर आपको धक्का दे दिया हो, तो आप जा रहे थे नॉर्मली ऐसे और किसी ने धक्का दिया तो अचानक से आपकी स्पीड बढ़ गई। ऐसा होता है कि टक्कर खाने के बाद में अक्सर हमारी जो स्पीड है चलने वाली वो बढ़ जाती है। तो यहाँ पे भी ऐसे ही होगा। अच्छे खासे अगरबत्ती के जो पार्टिकल्स है उसकी स्मेल में वो क्या कर रहे होंगे, मूव कर रहे होंगे, लेकिन कहाँ मूव कर रहे होंगे, एयर के पार्टिकल्स के बीच में मूव कर रहे होंगे। अब एयर के पार्टिकल्स खुद ही मूव कर रहे हैं तो होगा क्या, अगरबत्ती के पार्टिकल्स स्मेल वाले और एयर के पार्टिकल्स आपस में टकरा जाएंगे और टकराते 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 एयर के पार्टिकल्स और अगरबत्ती के जो पार्टिकल्स हैं उन दोनों की ही जो स्पीड है वो बढ़ती जाएगी, इतनी बढ़ेगी, इतनी बढ़ेगी, इतनी बढ़ेगी कि बढ़ बढ़ के बढ़ बढ़ के अल्टीमेटली ये पार्टिकल्स कहाँ आने वाले हैं, हमारे नाक तक आने वाले हैं। हम कहाँ बैठे हैं, हम तो घर के किसी दूसरे कोने में बैठे हुए हैं, फिर भी अगरबत्ती की खुशबू या खाने की खुशबू सेम पैटर्न में हम तक आ जाती है। तो अब समझ में आया कि क्यों खाने की खुशबू आ रही है, क्यों अगरबत्ती की खुशबू आ रही है इतने डिस्टेंस से भी, क्योंकि मैटर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो कंटिन्यूसली मूव करते रहते हैं। आगे बढ़ें, Particles of matter intermix intermix on their own with each other. अब ये बताओ, अगरबत्ती की स्मेल के जो पार्टिकल्स थे क्या उनको हमें एयर के पार्टिकल्स से मिक्स करने जाना पड़ा? ऐसा होता है ना कि स्कूल में you know बच्चे छोटे छोटे होते हैं, तो जब फर्स्ट डे होता है स्कूल का तो हमें अपने छोटे भाई बहन को लेके जाना पड़ता है, क्लास में जितने भी बच्चे होते हैं उनसे जो है ना इंट्रोड्यूस करवाना पड़ता है, फिर उनकी दोस्ती करवानी पड़ती है। क्या यहाँ पे भी हमने ऐसा किया कि अगरबत्ती के स्मेल के पार्टिकल्स और एयर के पार्टिकल्स के बीच में हमें फ्रेंडशिप करवानी पड़ी? नहीं, अगरबत्ती के पार्टिकल्स और एयर के पार्टिकल्स अपने आप एक दूसरे के साथ क्या हो गए, मिक्स हो गए। ऐसे मिक्स हुए, भाई मिक्स क्यों हो पाए? क्योंकि वो कंटिन्यूसली मूव कर रहे थे और कंटिन्यूसली मूव करते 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 कहीं ना कहीं, जैसे कि देखो यहाँ पे मैंने जो भी ड्रॉ किया था, इस ड्राइंग में हुआ क्या कि यहाँ पे आप बोल सकते हो कि एयर के पार्टिकल्स के बीच में अगरबत्ती के पार्टिकल्स क्या हो चुके हैं, अच्छी तरीके से मिक्स हो चुके हैं। हमने मिक्स नहीं किया, अपने आप वो मिक्स हो गए। क्यों मिक्स हुए? क्योंकि मूवमेंट करते रहते हैं ना, कंटिन्यूसली मूव करते रहते हैं, तो मूव करते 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 यहाँ जाएंगे, वहाँ जाएंगे, यहाँ जाएंगे, वहाँ जाएंगे और आपस में मिक्स हो जाएंगे। तो यही चीज़ यहाँ पे लिखी गई है, they do so by getting into the spaces between the particles. और ऐसा क्यों होता है? मूव uh, तो वो कर ही रहे हैं, साथ ही साथ भाई पार्टिकल्स के बीच में स्पेसेस भी तो है ना, पार्टिकल्स के बीच में स्पेसेस हैं और उन्हीं स्पेसेस में हम बोलते हैं कि दूसरे किसी मैटर के पार्टिकल्स क्या हो जाएंगे, आकर के बैठ जाते हैं। एक मैटर के पार्टिकल्स के बीच में जगह है, एयर के पार्टिकल्स के बीच में जगह है, तो उन जगहों में कौन आ जाएगा, अगरबत्ती के जो स्मेल के पार्टिकल्स हैं वो उस जगह में आकर के बैठ जाएंगे। ठीक है, This intermixing of particles of two different types of matter on their own is called what? Diffusion. इस स्टेटमेंट को मैंने तो अलग से हाईलाइट किया ही हुआ है, आप भी करिएगा और इसके ऊपर स्टार मार्क कर लीजिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हमसे क्या बोला गया है कि जब दो अलग अलग मैटर के पार्टिकल्स आपस में इंटरमिक्स हो जाए अपने आप खुद ब खुद, तो उस इंटरमिक्सिंग को ही हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन बोलते हैं। तो यहाँ पे हुआ क्या है कि एयर के पार्टिकल्स और अगरबत्ती के जो पार्टिकल्स हैं वो आपस में मिक्स हो चुके हैं खुद ब खुद, अपने आप, हमने जाकर के इनको मिक्स नहीं किया है, अपने आप वो मिक्स हो गए। क्यों? क्योंकि एक तो रैंडमली मूव करते हैं, प्लस पार्टिकल्स के बीच में जगह है, तो एक दूसरे की जगह को वो क्या कर लेते हैं, ऑक्यूपाई कर लेंगे। सिमिलरली जैसे कि आपने एक ग्लास पानी लिया और उस पानी में आपने इंक डाल दी है, एक ड्रॉप इंक, दो मिनट के लिए छोड़ दो उस ग्लास को, दो मिनट बाद आप अपने आप देखोगे कि पूरा का पूरा ग्लास का जो पानी होगा ना वो इंक के कलर का हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल हमने इंक यहाँ पे ग्रीन कलर की ली थी, तो जो भी आपका पूरा पानी होगा ना वो दो मिनट बाद पूरा का पूरा जो पानी है वो ग्रीन कलर का हो जाएगा। क्यों? हमने तो सिर्फ यहाँ पे, हमने तो सिर्फ यहाँ पे एक ड्रॉप ग्रीन कलर की इंक की डाली थी, पूरा पानी ग्रीन क्यों हो गया भाई? इसलिए हो गया क्योंकि उस एक ड्रॉप ऑफ इंक में इंक के बहुत सारे पार्टिकल्स थे। अब इंक के पार्टिकल्स भी यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ मूव कर रहे हैं, जो जिस पानी में वो जा रहे हैं पानी के पार्टिकल्स भी ऐसे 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 मूव कर रहे हैं, तो होगा क्या, इंक के पार्टिकल्स और पानी के पार्टिकल्स के बीच में मिक्सिंग हो जाएगी, क्योंकि दोनों ही मूव कर रहे हैं। दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे को धक्का देंगे, धक्का खाते खाते इंक के पार्टिकल्स भी और पानी के पार्टिकल्स भी दोनों ही एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, धक्का देते जा रहे हैं, और धक्के से क्या होगा, दोनों के ही पार्टिकल्स मिक्स हो जाएंगे। प्लस पानी के पार्टिकल्स के बीच में जगह है, तो पानी के पार्टिकल्स के बीच में इंक के पार्टिकल्स आकर के बैठ जाएंगे, उस जगह को ऑक्यूपाई कर लेंगे। तो कुल मिलाकर के मैटर के पार्टिकल्स के बीच में स्पेसेस होते हैं, मैटर के पार्टिकल्स कंटिन्यूसली मूव करते रहते हैं, जिसके कारण दो अलग अलग मैटर के पार्टिकल्स क्या हो जाते हैं, खुद ब खुद अपने आप मिक्स हो जाते हैं, और उनकी इस खुद ब खुद वाली इंटरमिक्सिंग को ही हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन बोलते हैं। तो यहाँ पे हुआ क्या, लिक्विड में लिक्विड डिफ्यूज हो गया। एक लिक्विड था पानी और दूसरी लिक्विड कौन सी थी, हमारी इंक की एक ड्रॉप। तो दोनों लिक्विड्स क्या हो गए हैं आपस में, लिक्विड्स आपस में डिफ्यूज हो गए हैं। सिमिलरली यहाँ पे दो अलग अलग आप बोल सकते हो कि गैसेस थी, एक तो अगरबत्ती की स्मेल थी और दूसरी जो सराउंडिंग एयर है वो भी तो आप बोल सकते हो कि मिक्सचर ही है गैसेस का। तो यहाँ पे हुआ क्या, दो अलग अलग गैसेस डिफ्यूज हो गई हैं, यहाँ पे दो अलग अलग लिक्विड्स डिफ्यूज हो गए हैं, ठीक है। फिर dissolving a solid in a liquid, जो हमने प्रीवियस अपने इस सेशन में ही पोटेशियम परमैंगनेट का एग्जांपल देखा था। तो पोटेशियम परमैंगनेट के जो क्रिस्टल्स होते हैं, जैसे ही उनको हम पानी में डालते हैं वो पानी में जाने के बाद में डिसॉल्व हो जाते हैं, है ना। तो वहाँ पे क्या हुआ है, सॉलिड का डिफ्यूजन हुआ है लिक्विड में। तो when a crystal of potassium permanganate is placed in a beaker of water, the water slowly turns purple in on its own, even without stirring. ऐसा नहीं है कि इंक, जैसे कि पहले वाले एग्जाम्पल में हमने इंक डाली थी तो इंक को पानी में डालने के बाद उसको हमें चलाना पड़ा, नहीं, अपने आप जो है ना पूरी की पूरी इंक पानी में क्या हो गई है, घुल गई है या स्प्रेड हो गई है। सिमिलरली यहाँ पे भी जब हम पोटेशियम परमैंगनेट को डालते हैं पानी में तो बिना चलाए बिना स्टर करे पूरा का पूरा जो पानी है वो अपने आप पिंक कलर का हो जाता है। क्यों? Both potassium permanganate crystals and water are made up of tiny particles. When the potassium permanganate crystal is put in water, the purple colored particles of potassium permanganate spread throughout the water, making the whole water look purple. तो बेसिकली पोटेशियम परमैंगनेट के जो क्रिस्टल्स हैं सॉलिड ही है ना, तो वो क्रिस्टल्स भी किसके बने हैं, पार्टिकल्स के ही बने हैं। पानी भी किसका बना है, पार्टिकल्स का ही बना है। तो दोनों के ही पार्टिकल्स क्या करेंगे, रेंडमली मूव करते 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 एक दूसरे से टकराएंगे, कोलाइड करेंगे और कोलाइड होने के बाद में क्या हो जाएंगे, एक दूसरे से अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएंगे। तो पूरा का पूरा जो पानी है आपका बिना चलाए बिना हिलाए पर्पल होने वाला है पोटेशियम परमैंगनेट के क्रिस्टल्स के कारण। आई बात समझ में? चलो, actually on dissolving the particles of potassium permanganate get into the spaces between the particles of water. This shows that the particles have spaces between them and are continuously moving on their own. तो पोटेशियम परमैंगनेट के जो पार्टिकल्स हैं वो पानी के पार्टिकल्स के बीच में जाकर के बैठ जाते हैं, जगह है ना पानी का, पानी के पार्टिकल्स के बीच में। प्लस हम बोल रहे हैं कि ये ये भी चीज़ बता रही है कि पार्टिकल्स जो हैं मैटर के वो क्या करते रहते हैं, कंटिन्यूसली मूव करते ही रहते हैं। नेक्स्ट क्या है, मिक्सिंग ऑफ टू गैसेस। तो फ्रेग्रेंस ऑफ इंसेंस स्टिक या अगरबत्ती lightened in one corner of a room spreads in the whole room quickly. The particles of gases या vapours produced by burning of incense stick move rapidly in all the directions and mix with the moving particles of air in the room. तो सीधी सी बात है, जो वेपर्स निकल रही हैं अगरबत्ती को जलाने पर, उस वेपर्स में जो भी पार्टिकल्स हैं वो एयर के पार्टिकल्स से क्या हो जाएंगे, मिक्स हो जाएंगे। और अगर एक आ, कमरे के के कोने में, एक कोने में अगर अगरबत्ती जलाई है तो धीरे धीरे इस अगरबत्ती की जो गंध है वो पूरे कमरे में फैल जाएगी। This also shows that the particles of matter are constantly moving. Constantly हम बोलते हैं कि मूविंग हो ही रही है मैटर के पार्टिकल्स की। Now the random और zigzag movement of microscopic particles in a fluid as a result of continuous bombardment from molecules of the surrounding medium is known as Brownian movement. अब ये जो रैंडम zigzag मूवमेंट हो रहा है ना मैटर के पार्टिकल्स का, कि इस zigzag रैंडम मूवमेंट को ही हम क्या बोलते हैं, ब्राउनियन मोशन बोलते हैं। For example dust particles randomly, dust particles या dust moves randomly because the random moving particles of air collide with dust particles. Dust जो है वो रैंडमली हवा में आप बोल सकते हो कि मूव करती रहती है। क्यों? क्योंकि हवा में क्या है, एयर के पार्टिकल्स हैं। तो एयर के पार्टिकल्स खुद तो हम बोल रहे हैं कि यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ मूव कर ही रहे हैं। अब जैसे मैं एक एयर का पार्टिकल हूँ, मैं जा रही हूँ और सामने से क्या आ गया है, डस्ट का पार्टिकल आ गया है, तो मैं तो अपने रास्ते में जा ही रही हूँ, सामने जो डस्ट का पार्टिकल आएगा ना उसको मैं ऐसे टक्कर मारती हुई चली जाऊंगी। तो एयर का पार्टिकल यहाँ चला गया। अब डस्ट का पार्टिकल जिसको कि मेरा धक्का पड़ा है, वो डस्ट का पार्टिकल भी हम बोलते हैं कि मोशन में आ जाएगा। क्यों? क्योंकि उसको एयर के पार्टिकल ने धक्का मारा है।
तो ये जो रैंडम जिगजैग मूवमेंट होता है मैटर के पार्टिकल्स का, कहाँ गया, ठीक है, इसी को हम क्या बोलते हैं, ब्राउनियन मोशन बोलते हैं, जो कि कुछ ऐसा होता है। जैसे कि आपके पास ये हम बोल रहे हैं कि एक डस्ट का पार्टिकल है। अब ये डस्ट का पार्टिकल हम बोल रहे हैं कि घूमने की कोशिश नहीं कर रहा है, लेकिन फिर भी डस्ट का पार्टिकल के आसपास देखो कितने सारे एयर के पार्टिकल्स हैं, तो लगातार एयर के पार्टिकल्स क्या करने वाले हैं, खुद तो मूव करेंगे ही, लेकिन अपने मोशन के दौरान बेचारे डस्ट पार्टिकल को क्या करेंगे, वो धक्का देते जाएंगे, और लगातार धक्के और कोलिजन के कारण जो डस्ट पार्टिकल है वो मूव करता ही जाएगा, करता ही जाएगा। तो डस्ट पार्टिकल के मोशन करने का मतलब, मतलब उसका मूड था नहीं, लेकिन करना पड़ा। क्यों करना पड़ा? डस्ट एयर के जो पार्टिकल्स हैं वो धक्का दे दे करके उसको मूव करवा रहे हैं। तो ऐसे मूवमेंट को हम क्या बोलते हैं, रैंडम जिगजैग मूवमेंट को ही हम क्या बोलते हैं, ब्राउनियन मोशन बोलते हैं या ब्राउनियन मूवमेंट बोलते हैं, ठीक है।